Brought to you by itel.
Power that helps you to make it bigger and better in life. The new itel P series smartphone has it all.
तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स तक में। बात करेंगे T20 world cup की। जून के महीने में T20 world cup होना है और इस T20 world cup में टीम इंडिया को बड़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि इस बार टीम इंडिया चाहेगी कि world cup जीता जाए। T20 world cup team India ने 2007 में जीता था आखिरी बार और वो पहला ही T20 world cup था और उसके बाद से team India world cup T twenty का नहीं जीत पाई है। पिछली बार जब ये world cup हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, हम Semifinal में गए थे। ऐसे में अब इस बार टीम इंडिया चाहती है कि इस world cup को जीता जाए। पिछले साल घर में 50 ओवर के world cup में हम फाइनल खेले, लेकिन फाइनल मुकाबला हार गए। ऐसे में T20 world cup के हीरो भारत को, जिन्होंने 2007 T20 world cup जिताने में बड़ी मदद की थी, Yuvraj Singh, वो छः छक्के, वो 12 बॉल की 50 उसी टूर्नामेंट में आई थी और Yuvraj Singh एक इम्पॉर्टेंट किरदार थे भारत के उस world cup जीतने में। उन्होंने इस बार प्रेडिक्शन की है T20 world cup को लेकर। चार टीमों के नाम बताए हैं जो इस बार T20 world cup में Semifinal खेल सकती है। अब Semifinal के लिए देखिए बहुत सारी टीमें दावेदार होगी। साउथ अफ्रीका अच्छा कर रही है, वेस्ट इंडीज़ की टीम को आप हल्के में नहीं आंक सकते। इंग्लैंड डिफेंडिंग चैंपियन है, उससे पहले यूएई में जो world cup हुआ था 2021 में, वहाँ पर चैंपियन बनी थी ऑस्ट्रेलिया, उनको तो कभी भी हल्के में नहीं लिया जाता। टीम इंडिया है यहाँ पर, पाकिस्तान है, न्यूजीलैंड है, बहुत सारी टीमें हैं। लेकिन Yuvraj Singh को कौन सी चार टीमें लगती है जो इस बार का Semifinal खेलेगी, वो एक बार देख लेते हैं। तो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, Yuvraj Singh ने चार टीमों के नाम बताए हैं जो इस बार T20 world cup का Semifinal खेल सकती है। प्रेडिक्शन है ये Yuvraj Singh की। दिग्गज Yuvraj Singh का कहना है कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और पाकिस्तान, तो इन चार टीमों के नाम बताए हैं Yuvraj Singh ने। अब इंडिया की बात करें, इंडिया की टीम अच्छी नज़र आ रही है T20 world cup से पहले। हालांकि अभी टीम का सिलेक्शन होना है, लेकिन उम्मीद की जा रही है उन सभी खिलाड़ियों को मौका मिलेगा जिन्होंने हाल फिलहाल में अच्छा प्रदर्शन किया है, चाहे वो टीम इंडिया के लिए जब बात आई थी तब, और आईपीएल में भी उन खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस को लेकर रोज चर्चा हो रही है। ऋषभ पंत जैसे एक नाम निकल कर आया है जो शायद दो महीने पहले टीम इंडिया में शामिल होने को लेकर चर्चा में शामिल नहीं थे, लेकिन अब वो टीम इंडिया में चुने जा सकते हैं, इसकी पूरी पूरी संभावनाएं हैं। इसके साथ ही बड़े बड़े खिलाड़ी लौट आए हैं, जैसे कि Virat Kohli, Rohit Sharma टीम में होंगे, जसप्रीत बुमराह से बड़ी उम्मीदें हैं, सूर्य कुमार यादव से बड़ी उम्मीदें हैं। Yuvraj Singh ने कहा है कि सूर्या और बुमराह तो एक्स फैक्टर हो सकते हैं इस world cup में, तो इंडिया ये एक कंटेंडर है। बाकी ऑस्ट्रेलिया, इन्हें आप कभी हल्के में नहीं ले सकते। ऑस्ट्रेलिया की टीम भाई चैंपियन बनी थी अभी कुछ ही साल पहले 2021 में उन्होंने T20 world cup जीता था, फाइनल में न्यूजीलैंड को हरा दिया था। उसके बाद इंग्लैंड की टीम को भी आप हल्के में नहीं ले सकते, डिफेंडिंग चैंपियन है, ऑस्ट्रेलिया में जाकर वो चैंपियन बने थे, फाइनल मुकाबले में उन्होंने पाकिस्तान को हराया था। तो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया T20 world cup में ज़रूर दावेदारी पेश करना चाहेंगे मजबूत रूप से और दोनों टीमों के अंदर वो दम है। और याद कीजिए साल 2010 जब इंग्लैंड पहली बार world cup जीता था और वो T20 world cup था और वो हुआ था वेस्ट इंडीज़ में, तो यहाँ पर इंग्लैंड के लिए वो पुरानी यादें हैं। बाकी इंग्लैंड की टीम मजबूत रहती है हमेशा, फॉर्म में उनके खिलाड़ी आ ही रहे हैं, हालांकि कुछ इंजरीज़ हैं जो उनको कंसर्न के रूप में सामने दिखाई देगी, लेकिन इंग्लैंड को हल्के में नहीं लिया जा सकता। उनके कुछ खिलाड़ी अगर पूरी तरीके से फिट हो जाएं तो इंग्लैंड की टीम बड़ी मजबूत हो जाएगी। बाकी एक नाम और बताया है पाकिस्तान का। पाकिस्तान की टीम को लेकर अब यहाँ पर वही बात है ना कि हल्के में नहीं आंका जा सकता पाकिस्तान की टीम को भी, क्योंकि अगर पिछले दो T20 world cup की बात करें तो दोनों बार इन्होंने नॉकआउट्स में जगह बनाई है, एक बार Semifinal खेला और एक बार फाइनल खेला। तो पाकिस्तान की टीम को आप हल्के में नहीं ले सकते। हालांकि अभी इनकी घर में तैयारियां चल रही हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ, वहां पर टीम न्यूजीलैंड से हार गई कुछ मुकाबले, लेकिन हाँ अभी भी पाकिस्तान की टीम चाहेगी कि इन प्रदर्शन से सीखा जाए और अपनी पूरी एक मजबूत टीम तैयार की जाए। कुछ खिलाड़ियों की वापसी हुई है इनकी, जैसे कि अभी इमाद वसीम स्क्वाड में लौट आए हैं, भाई मोहम्मद आमिर लौट आए हैं, तो उनके साथ किस तरीके से एक नई टीम तैयार होती है, किस तरीके से परफॉर्मेंस निकल कर सामने आता है, ये पाकिस्तान देखना चाहेंगे। लेकिन ये चार टीमें Yuvraj Singh ने प्रेडिक्शन के रूप में बताई है कि इस बार T20 world cup का Semifinal खेल सकती है। आप लोगों को क्या लगता है? आप लोग अपनी प्रेडिक्शन बताइए कि आपके हिसाब से कौन सी चार टीमें इस बार T20 world cup का Semifinal खेल पाएगी, तो आप कमेंट में बताइए। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।